हेलो दोस्तों, मैं Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आप लोगों की जो है EVS की क्लास क्या हो चुकी है, स्टार्ट हो चुकी है, ठीक। जो हमारे सभी एग्जाम जैसे UPTET हो गया, UPTET, CTET, CTET वाले तो बिल्कुल मज़ेदार एकदम आप लोग लग जाइए, ठीक है। और सुपर टेट, सुपर टेट सभी एग्जाम के लिए क्या है, बेहतरीन क्लास कंटिन्यू मैं चला रहा हूँ आप लोगों के लिए, ठीक है। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को क्या कर दिया करिए, शेयर कर दिया करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लिया करिए और अपना सपोर्ट और प्यार इसी तरह से बनाए रखा करिए, ठीक। चलिए ज़्यादा बातें नहीं करेंगे हम लोग, क्लास पे फोकस किया करेंगे, ठीक है, ज़्यादा बातें नहीं होंगी, ठीक। चलिए बताइए, यदि यदि पंचायत भंग होती है तो किस अवधि के अंदर चुनाव होंगे? पंचायत अगर भंग होती है कितने दिन के अंदर क्या होंगे, चुनाव होंगे? तो छः माह के अंदर क्या होनी, अगर पंचायत भंग होती है तो छः माह के अंदर क्या होनी चाहिए, चुनाव होना अनिवार्य होता है। तो बताइए, तो यह जो जो पंचायत है हमारी, किस आर्टिकल में हमें पंचायत की बात की गई है? तो आर्टिकल 40 में, ठीक है, आर्टिकल 40 में पंचायत की बात की गई है, ठीक है, कि एक क्या होगी, ग्राम पंचायत होगी। पंचायती राज व्यवस्था सबसे पहले दो अक्टूबर दो अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में, उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान के नागौर ज़िले से, ठीक है, राजस्थान के नागौर ज़िले से स्टार्ट की गई थी। नागौर ज़िला, ठीक है, राजस्थान के नागौर ज़िला जो है वहाँ से सबसे पहले जो है पंचायती राज व्यवस्था क्या की गई थी, स्टार्ट की गई थी। इसको जो है तिहत्तरवें संविधान संशोधन के द्वारा क्या किया गया था, जोड़ा गया था, ठीक है, जोड़ा गया था। भाग इसमें या किस भाग में है, तो भाग नौ में है, ठीक है। भाग कौन सा है, भाग नौ है। अनुसूची इसके लिए कितनी है, कौन सी है, अनुसूची इसके लिए बनाई गई है ग्यारहवीं अनुसूची में पंचायती राज व्यवस्था जोड़ी गई। अनुच्छेद दो सौ तिरालीस से आर्टिकल जो है दो सौ तिरालीस के क से स्टार्ट होता है और ड़ तक क्या होता है, ख़त्म होता है, ठीक है, क से स्टार्ट होकर अड़ा तक ख़त्म होता। और इसमें जो पंचायती राज में विषय कितने हैं, तो 29 विषय, ग्यारहवीं में विषय कितने दिए गए हैं, तो 29 विषय हैं। तो इसका राइट आंसर इतना डिटेल से मैंने बताया, सब कुछ आप लोग ए टू जेड याद कर लिए। आर्टिकल 40 में 2 अक्टूबर दो हज़ार उनसठ को राजस्थान के नागौर जिले से पंचायती राज व्यवस्था का पहला गाँव था हमारा नागौर। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में इसको जोड़ा गया, ठीक है। और भाग कौन सा है, नौवां अनुसूची ग्यारहवीं है, आर्टिकल दो सौ तिरालीस के क से अड़ा तक है। और इसमें विषय जो अनुसूची ग्यारह, इसमें विषय कितने हैं, तो 29 विषय हैं। तो बी पार्ट इसका बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं। भारतीय संविधान में, भारतीय संविधान में कितने शब्द से बना है, बताइए। भारतीय, भारत का जो संविधान है कितने शब्दों से मिलकर के बना है, तो अस्सी हज़ार शब्दों से मिलकर के क्या बना हमारा भारत का संविधान जो है अस्सी अस्सी हज़ार शब्दों से मिलकर के बना है, ठीक है। इसको जो है देहरादून से प्रकाशित किया गया था। इसका निर्माण करने वाली जो संविधान सभा की चिन्ह मुहर या हाथी था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 123। भारत में पंचायती राज्य स्थापित करने वाले प्रमुख दो राज्य कौन से थे? अभी मैंने बताया था ना, सबसे पहला कौन सा? 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ में राजस्थान के नागौर जिला और आंध्र प्रदेश में क्या किया गया था, दूसरा हमारा आंध्र प्रदेश राज्य बना था पंचायती राज्य लागू करने वाला, ठीक। तो राइट आंसर इसका क्या जाएगा? सी पार्ट बिल्कुल सत्य। चलिए क्वेश्चन नंबर 124 बताइए। क्वेश्चन नंबर 124 क्या करा, भारतीय संविधान का अनुच्छेद तिरालीस ए उद्योग के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी किससे संबंधित है? राज्य सरकार से, केंद्र सरकार से, राज्य के नीति निर्देशक तत्व सिद्धांत से, भारतीय नागरिक के मौलिक अधिकार से। बताइए 124 का, तो 124 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? सी पार्ट, राज्य के नीति निदेशक तत्व। राज्य के नीति निदेशक तत्व जो है ये हमारे भाग कौन से में आते हैं? तो भाग चार में आते हैं, ठीक है, भाग चार में आते हैं। आर्टिकल कहाँ से स्टार्ट है? तो थर्टी फाइव से, थर्टी फाइव से फिफ्टी वन तक हैं, ठीक है, थर्टी फाइव से फिफ्टी वन तक हमारे क्या है, डी पी एस पी, ठीक है, डी पी एस पी है, ठीक। और तिरालीस के ए में हमारा जो है क्या उद्योगों के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी सुनिश्चित करता है, आर्टिकल थर्टी वन का ए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 125 बता दीजिए। निम्नलिखित में से उस समूह को चुनिए जिसमें खाना पकाने के तरीके ढंग को, ये CTET में अभी, अभी जो CTET जो 2023 का जो है जनवरी में हुआ था उसमें मैं खुद दे के आया था, ऐसे क्वेश्चन पूछे गए थे, ठीक है। मेरे ही, मेरे ही शिफ्ट में एक क्वेश्चन आया था, ठीक, same to same as it is आया था, ठीक। सोच लीजिए पी वाई क्यू करने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या है, ठीक। तो क्या आएगा? सेंक कर, तल कर और भून कर खाना पकाने का मुख्य तरीका, सेंक कर, तल कर अथवा भून कर, सेंक कर, तल कर अथवा भून कर सबसे बेहतरीन है, ठीक है। राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा? क्या आ जाएगा? सी पार्ट बिल्कुल सत्य आ जाएगा। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर 126 बताइए, हिमालय की सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी कौन सी है? तो हिमालय की सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी कौन सी है इसको बताइए। तो सबसे बाहरी पर्वत श्रेणी कौन सी हमारी? शिवालिक है। इसको हम लोग नवीनतम श्रेणी भी कहते हैं। क्या कहते हैं? नवीनतम श्रेणी भी कहा जाता है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे 127। 127 क्या कह रहा है कि पसंद नापसंद के बारे में चर्चा करते समय किसी छात्र ने कहा, मुझे और मेरी माँ दोनों को सांप खाना बहुत पसंद है। जब भी हमारी माँ खाने की इच्छा होती है तो हम पास के जब हम जब भी हमारी सांप खाने की इच्छा होती है तो हम पास के किसी होटल में जा कर के लिंग हु फेन खाते हैं। यह छात्र कहाँ का है? तो पूछ रहा है जहाँ के सांप कहाँ के, उड़ीसा के, असम के, अरुणाचल प्रदेश के या हांगकांग के? बताइए, ऐसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। इसी तरह के क्वेश्चन CTET में भर भर के आएंगे आपके, ठीक है। लिंग हुंग फेन हांगकांग में खाया जाने वाला एक खाद्य पकवान है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? हांगकांग। क्या क्या आ जाएगा? हांगकांग आएगा। ऐसे क्वेश्चन एक दो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में आना ही आना है। चलिए, एक अक्ष है, एक अक्ष पर तने पर पत्तियों की की व्यवस्था को क्या कहा जाता है? एक ही अक्ष पर तने पर पत्तियों की व्यवस्था को क्या कहा जाता है? बताइए। 128 का तो फाइलोटॉक्सी बोला जाता है। क्या बोला? फाइलोटॉक्सी बोला जाता है, ठीक। क्या बोला जाता है? फाइलोटॉक्सी बोला जाता है, ठीक, फाइलोटॉक्सी। नेक्स्ट 129, कोशिकाओं के अध्ययन को कहा जाता है। जो हमारी सेल होती है उसके अध्ययन को साइटोलॉजी, फिजियोलॉजी, सेलोलॉजी या न्यूक्लियोलॉजी, बोलिए, बताइए फटाफट। तो साइटो कोशिका के अध्ययन को क्या बोला जाता है? साइटोलॉजी बोला जाता है। तो ए पार्ट इसका क्या आ जाएगा? बिल्कुल सत्य आ जाएगा। साइटोलॉजी, कोशिका के अध्ययन को हम लोग क्या कहते हैं? साइटोलॉजी बोलते हैं, ठीक, याद रहेगा। और जीवों की कार्य प्रणाली एवं भागों का अध्ययन क्या कहलाता है? फिजियोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट बताइए, क्वेश्चन नंबर 130 बताइए, गंगा सागर मेला किस राज्य में आयोजित किया जाता है? तो गंगा सागर मेला जो है यह जो है हुगली नदी के तट पर, कहाँ पे? पश्चिम बंगाल में, ठीक है, हुगली नदी के तट पर वेस्ट बंगाल में, ठीक। किस नदी के तट पर? हुगली नदी के। यह किसकी एक वितरिका है? तो यह गंगा की क्या है? एक वितरिका है, ठीक है, गंगा की क्या है? एक वितरिका है, ठीक है, गंगा से कटके बनी हुई है। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ इकतीसवां, दड़ेली वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में है? तो वन्य जीव अभ्यारण्य से भी क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, तो आपको याद करके जाना है। कर्नाटक में दड़ेली वन्य जीव अभ्यारण्य है, ठीक है, कर्नाटक में दड़ेली वन्य जीव अभ्यारण्य है। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान है, कुद्रेमुख राष्ट्रीय उद्यान है, राजीव गांधी नागरहोल राष्ट्रीय उद्यान, ये सभी हमारे कहाँ पे? कर्नाटका में ही स्थित हैं। सारी चीज़ें आपको याद हों, यह बहुत ही ज़रूरी है और ऐसे ही क्वेश्चन आपके CTET एग्जाम में पूछे जाएंगे। देखिए क्या क्वेश्चन पूछ दिया है, ये सभी क्वेश्चन पूछे गए हैं। भारतीय राजनीतिक पार्टी बसपा, जिसको बीएसपी का पूरा नाम क्या बोलते हैं? तो बहुजन समाजवादी पार्टी। क्या बोलते हैं? बहुजन समाजवादी पार्टी। जैसे राजद, राजद को राष्ट्रीय जनता दल बोलते हैं, ठीक है। रालोद राष्ट्रीय लोक दल बोलते हैं, ठीक है, राष्ट्रीय लोक दल बोलते हैं। इस तरह की सभी पार्टियों के नाम थोड़ा बहुत आपको याद होनी चाहिए। कभी पूछ लेता है, जिसकी सरकार रहती है उसी का पूछता है, ठीक है। चलिए, निम्नलिखित में से पेट्रोलियम के सही अभिलक्षण चुनिए। पेट्रोलियम के सही अभिलक्षण क्या है? मतलब पेट्रोलियम क्या होता है? तो यह पेट्रोलियम जो होता है बदबूदार होता है, ठीक है, गाढ़ा तथा गहरे रंग का तेल होता है। बदबूदार, गाढ़ा तथा गहरे रंग का तेल होता है, तो यह हमारा ए पार्ट हो जाएगा। बदबूदार होता है, गाढ़ा होता है, गहरे रंग का क्या होता है? तेल होता है। तो राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर एक बताएंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर एक सौ चौंतीसवां कह रहा है कि भारत के राष्ट्रपति के पद के लिए कौन शपथ दिलाता है? तो भारत का राष्ट्रपति हो इक्कीस आर्टिकल में है, तो आर्टिकल बावन में है, ठीक है। इसके लिए भाग कौन सा है? तो भाग हमारा कौन सा है? फिफ्थ है, ठीक है, भाग फिफ्थ है, ठीक है। बावन में भारत का एक क्या होगा? राष्ट्रपति होगा। तो इसको जो है शपथ कौन दिलवाता है? तो शपथ की बात कौन करता है बताइए, शपथ कौन दिलवाता है? तो शपथ जो है मुख्य न्यायाधीश जो होता है हमारा सुप्रीम कोर्ट का जो मुख्य न्यायाधीश होता है वह दिलवाता है। और किस आर्टिकल के तहत इनको शपथ दिलाई जाती है? तो आर्टिकल चौवन के तहत राष्ट्रपति को शपथ कौन दिलवाता है? भारत का मुख्य न्यायाधीश दिलवाता है, याद रहेगा। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप कौन सा बताएंगे? एक सौ पैंतीस बता दीजिए। कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसने संप्रभुता को अद्वैत सिद्धांत दिए थे? जो संप्रभुता है उसको अद्वैत सिद्धांत किसने दिए थे? एक सौ पैंतीस का, तो एक सौ पैंतीस का ऑस्टिन ने दिया था। कौन दिया था? ऑस्टिन ने जो है संप्रभुता को अद्वैत सिद्धांत दिए थे, ठीक है। कौन सा? संप्रभुता को अद्वैत सिद्धांत दिए थे, ठीक। आ जाइए नेक्स्ट चलते हैं, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे एक सौ छत्तीस, बता दीजिए एक सौ छत्तीसवां, ठीक है। चारों ऑप्शन आपको विजिबल हो ताकि, ठीक है, विजिबल हैं आप जो बताइए। क्या कह रहा है कि आरती एक पोस्टर पर एक बीमारी की रोकथाम से संबंधित निम्नलिखित सावधानियां बर-, बरतती है, ठीक है। क्या करती है? बरतती है। तो बताइए कौन सी सावधानी इसको बरतनी चाहिए? क्या कह रहा है? पहले अपने पा आसपास पानी के जमा ना होने दें, पानी के बर्तनों और कूलर के टंकियों को साफ रखें, यदि कुछ जगहों पर पानी इकट्ठा हो जाए तो तेल का छिड़काव करें, स्वयं के बचाव के लिए जाली का प्रयोग करें। तो यह पोस्टर का उद्देश्य था कि फैलने वाली बीमारी को बताइए, डेंगू और आई फ्लू, इसी तरह के क्वेश्चन जैसे लिख दिया ना, ऐसे लंबे लंबे क्वेश्चन पूछे जाते हैं CTET में, ठीक है। टाइफाइड और हैजा, डेंगू और जापानी जापानी मस्तिष्क ज्वर या चेचक और मलेरिया। तो इसका राइट आंसर बताइए थर्टी सिक्स का, तो सी पार्ट टाइफाइड और हैजा के लिए क्या है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे थर्टी सेवन, बताइए थर्टी सेवन क्या करा। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन करा कि हिमालय या हिमाद्री के सुदूर उत्तरी भाग की औसत ऊंचाई लगभग कितनी है? तो औसत ऊंचाई जो है इसकी लगभग जो है कितनी है बताइए, तो लगभग ऊंचाई कितनी है? छः हज़ार है, छः हज़ार मीटर है, ठीक। नेक्स्ट आ जाइए, पश्चिमी घाट है, जो हमारा पश्चिमी घाट है वह क्या है? तो पश्चिमी घाट हमारा ना तो पर्वत है ना पठार है, तो ये क्या है? पहाड़ियाँ हैं। क्या है? पहाड़ी है, ठीक है। क्या पश्चिमी घाट हमारा क्या है? पहाड़ी है, ठीक। देखिए ऐसे होता हमारा ये वाला, इसको बोलते हैं पश्चिमी घाट, ठीक, पश्चिमी घाट और इस साइड को बोलते हैं पूर्वी घाट, ठीक है, पूर्वी घाट आपको याद होना चाहिए, ठीक है, ठीक। तो ये सभी क्या है, इधर क्या है, पहाड़ियाँ हैं, ठीक, सभी क्या है, पहाड़ी है, पहाड़ियाँ हैं, ठीक है। तो इसको क्या कहेंगे, अरावली की पहाड़ियाँ हैं, ठीक है, अरावली, सॉरी अरावली को बोल रहा हूँ, अनाईमुडी हो गया, ठीक है, दोदा बेट्टा हो गया, ठीक है। चलिए, तो ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? तो सबसे प्राचीन वेद तो आप लोगों को पता ही है, ऋग्वेद है। और सबसे नवीन कौन सा है? तो अथर्ववेद है, ठीक। चलिए आगे चलते हैं। किस ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? तो किस ग्रह को जो है लाल ग्रह के नाम से जाना जाता है? तो मंगल ग्रह को लाल ग्रह के नाम से जानता है, क्योंकि यहाँ पे फेरस ऑक्साइड बहुत ज़्यादा मात्रा में पाई जाती है। शुक्र को पृथ्वी की जुड़वा बहन कहा जाता है, पृथ्वी का जुड़वा, जुड़वा बहन, ठीक है, शुक्र को। शाम का तारा, भोर का तारा शुक्र को ही कहा जाता है, ठीक है, शुक्र को। और सबसे चमकीला ग्रह भी शुक्र को कहा जाता है। बुध सबसे सूर्य के सबसे नज़दीक ग्रह है, ठीक है। बृहस्पति आकार में सबसे बड़ा है, ठीक है। ये भी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 41। 41 क्या कह रहा है कि विटामिन्स ऐसे पदार्थ हैं जो हैं, क्या हैं बताइए, जो हैं स्वस्थ रहने के लिए दवाइयों के रूप में लिए जाते हैं, पेशियों का विकास करके हमें ताकतवर बनाते हैं, या फिर जो है हीनताजन्य रोगों से बचाव के लिए थोड़ी मात्रा में आवश्यक है, हमारी उपाय उपापचय उपापचय दर को बढ़ा करके भार में कमी करते हैं। तो हीनताजन्य रोगों के बचाव के लिए क्या होते हैं, आवश्यक होते हैं, ठीक है। हीनताजन्य रोग के विकास थोड़ी मात्रा में आवश्यक होते हैं। पृथ्वी का विषुवतीय व्यास क्या होता है? पृथ्वी का जो विषुवतीय व्यास है वह कितना होता है? एक हमारा क्या हो गया, ग्लोब हो गया। इस ग्लोब पे जो ए वाली रेखा होती है बीचों बीच जो जाती है, इसको बोलते हैं विषुवत रेखा, ठीक है, इसको बोलते हैं विषुवत रेखा, विषुवत रेखा बोलते हैं, ठीक है। इसी का पूछा व्यास, ठीक है, और इसके ऊपर क्या होती है, कर्क रेखा होती है, ठीक, और इसके नीचे कौन सी होती है, मकर होती है, या जीरो डिग्री पे होती है या तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश होता है, या तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश होता है। ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, ठीक। तो इसका पूछा व्यास कितना होता है, तो बताइए चौदह हज़ार छः सौ सत्तावन होता है या फिर कितना होता है बताइए, बारह हज़ार सात सौ छप्पन। तो यहाँ पे तो ए पार्ट होगा, ठीक है, कहीं कहीं बारह हज़ार सात सौ चौदह भी दिया गया है, कहीं कहीं ध्रुवीय व्यास, ठीक है, रेखीय व्यास जो होता है हमारा वो जो बारह हज़ार सात सौ छप्पन है, और ध्रुवीय व्यास जो बारह हज़ार सात सौ कितना है, चौदह मीटर है, ठीक। आगे आ जाइए क्वेश्चन नंबर तिरालीस, जिसमें एक व्यक्ति, एक व्यक्ति किसी विशेष रंग की पहचान करने में विफल हो जाता है तो उस रोग को क्या कहा जाता है? जब किसी कलर को आप पहचानने में आपको दिक्कत होती है तो आपको वर्णांधता बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं, वर्णांधता, ठीक है। चलिए, ऐसे व्यक्तियों को रेलवे ड्राइवर नहीं बनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ चौवालीस। चौवालीस क्या कह रहा है, आयोडीन का आवश्यक घटक, बताइए, आयोडीन का आवश्यक घटक है, आवश्यक, आवश्यक होगा, ठीक है, यहाँ स रहेगा। थायराइड हार्मोन्स, एल्डोस्टेरोन या थायराइड उत्तेजक हार्मोन्स या पैराथायराइड हार्मोन्स, बताएंगे आप लोग। एक सौ चौवालीस का राइट आंसर बताइए। तो हमारा क्या आ जाएगा, ए पार्ट बिल्कुल सर, थायराइड हार्मोन्स के लिए, ठीक। चलिए नेक्स्ट चलते हैं फटाफट, आप लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को बताएंगे। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस बताइए, EVS संक्षेपण अर्थ में प्रयुक्त होता है। EVS को संक्षेपण में क्या कहते हैं? EVS को संक्षेपण में इन्वायरमेंट, क्या इन्वायरमेंटल स्टडीज बोलते हैं, environmental skills, environmental sources, environmental science, बताइए। राइट आंसर पैंतालीस का सी पार्ट इन्वायरमेंटल स्टडीज बोलते हैं, ठीक। नेक्स्ट आ जाइए, कांसा ब्रांस दो धातुओं का मिश्रण है, ये धातुएं कौन कौन सी हैं बताइए, ये धातुएं कौन कौन सी हैं? कांसा का मिश्रण कौन कौन से धातुओं से मिलकर बना कांसा? 146 का। तो कांसा हमारा जो तांबा और टिन से, तांबा और टिन कहाँ दिया गया, ए पार्ट में ही दिया गया, तांबा और टिन से, ठीक है। तांबा और जस्ते से हमारा क्या पीतल का निर्माण होता है। आ जाइए, चलिए क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस बताइए। क्वेश्चन नंबर सैंतालीसवां बताइए क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से उस समूह का चयन कीजिए जिसमें खाना पकाने के तरीके ढंग दिए गए हैं। बताइए, सेंक करके, उबाल करके, बेल करके, बेल करके थोड़ी होता है, तल करके, भिगो करके, भून करके, सेंक करके, तल करके, भून करके। तो बताइए, तो मुझको तो सी ही पार्ट क्या लग रहा है, सी पार्ट मुझको सत्य, सेंक करके, तल करके और भून करके। देखिए दो बार एक क्वेश्चन एक ही में दो बार पूछ लिया है, ठीक। चलिए नेक्स्ट बताइए, कोई डॉक्टर एक मरीज को खाने के लिए कुछ दवाइयाँ लिखता है और साथ में गुड़ आंवला और हरी, ऐसे क्वेश्चन पूछता है, बहुत पूछता है, ठीक है। ये हमारा CTET का क्वेश्चन है। सब्जी, पत्तेदार सब्जी जरूर खाने का सुझाव देता है, तो यह मरीज किस रोग से पीड़ित है बताइए, किस रोग से पीड़ित है? मियादी बुखार, मलेरिया, एनीमिया। तो आपको किसमें गुड़ आंवला खाने के लिए बोला जाता है, तो यह हमें जो एनीमिया नामक जब हमें रक्त की कमी हो जाती है तो तब हमको इसे खाने के लिए बोला जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आ जाइए, नेक्स्ट बताइए क्वेश्चन नंबर बताइए, थोड़ा सा मैं पानी पी लूँ तब तक, बताइए फटाफट। उनचास का, हमारे देश में नीचे दिए गए किस भाग में खाने की चीज़ें जैसे टैपियोका और नारियल को लोग अपने घरों के आंगन में उगाते हैं और इसमें बने खाने को स्वाद बहुत अच्छा लगता है, तो कहाँ नारियल और टैपियोका को लोग अपने घर में पकाते हैं? तो गोवा के लोग आंगन में लगाते हैं, ठीक, तो गोवा के लोग, ठीक है, गोवा की राजधानी पणजी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आज का लास्ट है EVS का, इसको बता दीजिए। अगर सेशन आपको मज़ा आया है तो वीडियो को शेयर भी कर दिया करिए, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा काफ़ी हद तक अपनी गर्दन को पीछे तक घुमा सकता है? उल्लू है, कौवा है, कोयला है या मैना है, बताइए। तो कौन है? तो ये हमारा क्या है, उल्लू है। तो क्या है हमारा उल्लू क्या करता है, अपनी गर्दन को काफ़ी हद तक क्या करता है, रोटेट कर देता है, ठीक है, क्या कर देता है, रोटेट कर देता है। ये चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। तो वीडियो को हम यहीं पे एंड करेंगे। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जिस तरह से अपना सपोर्ट और प्यार बनाए हुए इसी तरह से बनाए रखिए। जय हिंद, जय भारत।